नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel GK Pathshala में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दादा भाई नौरोजी के बारे में। तो दादा भाई नौरोजी है वो उदारवादी विचारधारा के प्रमुख प्रतिपादक माने जाते हैं और इनको the grand old man of India कहा जाता है। इन सारी जो जनरल कंसेप्ट है इनसे तो आप परिचित हो ही। हम बात करेंगे आज दादा भाई नौरोजी से संबंधित पूरा विस्तृत से, जिसमें शुरुआत हम करेंगे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है तो उसकी स्थापना के बाद से लेकर चलेंगे ताकि जो पूरा कंसेप्ट है वो आराम से क्लियर हो सके। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की जो शुरुआत है, औपचारिक शुरुआत अगर बात करें तो वो क्या है, कांग्रेस की स्थापना के बाद मानी जाती है। अब देखो, कांग्रेस की जब अठारह सौ पचासी में स्थापना हुई, उसके बाद जो कांग्रेस द्वारा नेतृत्व किया गया उसको हम क्या करते हैं, तीन चरणों में मुख्यतः बांटते हैं। ये आप सभी ने पढ़ा है कि एक तो उदारवादी चरण आया, वो स्थापना से लेकर जब बंगाल का विभाजन हुआ उन्नीस सौ पाँच, वहाँ तक का ये जो दौर था वो उदारवादी। दूसरा जो चरण चला था वो चला था उग्रवादी। तो उग्रवादी चरण के जो मुख्य नेता आप लाल बाल पाल पढ़ते आ रहे हैं हम स्टार्टिंग से, पाँचवीं छठवीं क्लास में सामाजिक में शायद शुरू हो जाता है। तो लाल बाल पाल उग्रवादी चरण में आ गए उन्नीस सौ पाँच से लेकर उन्नीस सौ बीस तक। और उसके बाद जो युग आता है वो आता है गांधी जी का। तो एक पूरा चैप्टर है अपने तो फर्स्ट ग्रेड में गांधी जी से संबंधित। तो उदारवादी विचारधारा देखो क्या मानती थी, उदारवादी विचारधारा जिसके हम ये कहें जो प्रतिपादक है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में प्रतिपादक दादा भाई नौरोजी थे, वो ये मानते हैं कि ब्रिटिश जो शासन है उससे भारतीयों के जीवन स्तर में क्या होगा, सुधार होगा। देखो ये ये मानते हैं कि जो ब्रिटिश यहाँ राज कर रहे हैं वो बड़ा अच्छा है भारत के लिए, क्योंकि इनका ये कहना था कि ब्रिटेन की जो सभ्यता है ना वो उन्नत है, उन्नत मानवतावादी सभ्यता है, जिससे क्या है भारत का विकास भी ज़्यादा से ज़्यादा होगा। ये मुख्यतः विचार किसके हैं, दादा भाई नौरोजी के। तो ये ये मानते थे दादा भाई नौरोजी कि अंग्रेज है भारत में रहेंगे तो भारत के लिए लाभदायक होगा, और ये तब तक लाभदायक होगा जब तक भारत स्वावलंबी ना बन जाए। तो इस उदारवादी विचारधारा के जो प्रमुख प्रतिपादक तो दादा भाई नौरोजी थे, और जो ये उदारवादी गुट था कांग्रेस का उसके अन्य जो सदस्य अगर बात करें तो फिरोज शाह मेहता थे, गोपाल कृष्ण गोखले, महादेव गोविंद रानाडे, सुरेंद्र नाथ बनर्जी आदि ये थे। ये जो सारा डाटा है वो इलेवेंथ क्लास की बुक से लिया गया है। तो दादा भाई नौरोजी इनके जन्म की बात करें तो चार सितंबर अठारह सौ पच्चीस और इनकी मृत्यु हुई थी तीस जून उन्नीस सौ सत्रह। तो ब्रिटिश कालीन भारत के एक पारसी बुद्धिजीवी थे, शिक्षा शास्त्री थे, कपास के व्यापारी थे और आरंभिक राजनीतिक व सामाजिक नेता थे। इन्हें भारत का क्या कहा जाता है, the grand old man of India. तो ये तो खैर इजी क्वेश्चन है।
तो ये क्या थे, देखो आर्थिक मामलों के विशेषज्ञ थे। तो ये पढ़ेंगे हम आर्थिक मामलों के विशेषज्ञ किस प्रकार थे। इन्होंने जो ड्रेन थ्योरी दी थी, धन का निष्कासन सिद्धांत, तो इसमें इन्होंने पूरा बताया, विस्तार से तथ्यों के साथ बताया, क्योंकि इनकी जो पद्धति थी वो कौन सी थी, तथ्यपरक पद्धति थी। ये जरूर ध्यान में रखना, इनकी जो पद्धति थी अध्ययन की वो कौन सी थी, तथ्यपरक। क्योंकि ये कहते थे कि भाई मैं दर्शन के ऊपर बल नहीं देता हूँ, मैं किसके ऊपर बल देता हूँ, तथ्यों के ऊपर बल देता हूँ। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, इनकी जो अध्ययन पद्धति थी वो तथ्यपरक पद्धति थी। तो ये उदार राष्ट्रवादी थे, नैतिक मानवीय दृष्टिकोण तथा सामाजिक समरसता इनके चिंतन का मुख्य आधार है। देखो राष्ट्रवादी तो थे ही थे, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब नैतिकता, देखो नैतिकता के बारे में इनके विचारों की अगर हम बात करें तो ये हमेशा ही राजनीतिक सत्ता है उसमें भी नैतिक आधार का समर्थन करते थे। ये कहते थे कि व्यक्ति चाहे किसी भी राजनीतिक गतिविधि में भाग ले या जीवन के किसी भी कार्य क्षेत्र को अगर वो चुनता है तो उसका आधार क्या होनी चाहिए, नैतिकता होनी चाहिए। इन्होंने कानून से ज़्यादा महत्व किसको दिया था, नैतिकता को दिया था। लेकिन आज की अगर राजनीति की बात करें तो राजनीति में नैतिकता नाम की कोई चीज़ रही नहीं है। जिसका आप मुख्य उदाहरण आपको अगर याद हो तो महाराष्ट्र में जब सरकार बनी थी उससे आप ले सकते हो, नैतिकता नाम की कोई चीज़ नहीं है। सुबह किसी दूसरी पार्टी के सम्मुख शपथ ले ली और थोड़ी देर बाद क्या अलग होकर दूसरी पार्टी के साथ शपथ ले ली। तो ये नैतिकता नाम की कोई चीज़ नहीं रही। इन्होंने जो दर्शन दिया था राजनीति से संबंधित उसका कोई आधार अभी नहीं बचा है। और सामाजिक समरसता इनके चिंतन का मुख्य आधार थी। अगर ये क्वेश्चन की बात करें तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि दादा भाई नौरोजी है वो कांग्रेस के किस किस अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे। तो कलकत्ता अधिवेशन, ये तो रट लो आप, कलकत्ता अधिवेशन है, लाहौर अधिवेशन है और जो 1906 का कलकत्ता अधिवेशन है वो मुख्य है। देखो इसको मुख्य ऐसे भी कह सकते हैं, स्वराज्य शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग है ये कहें कि कांग्रेस के मंच से। देखो वैसे स्वराज्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग है वो दयानंद सरस्वती जी ने किया था, लेकिन कांग्रेस के मंच से बात करें तो वो सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग है वो कलकत्ता अधिवेशन में ही किया गया था। तो कलकत्ता अधिवेशन पहले पारसी अध्यक्ष भी थे, अगर प्रश्न ऐसे आ जाता है पहले पारसी अध्यक्ष तो वो कौन थे, दादा भाई नौरोजी। तो, तो ये तो इजी इजी सी क्वेश्चन है। तो अब दादा भाई नौरोजी ने जो अपनी पुस्तक है poverty and un British rule in India में धन निष्कासन का सिद्धांत दिया था। देखो इन्होंने एक लेख लिखा था, ये लेख है इंग्लैंड्स डेप्ट ट्रेड इन टू इंडिया। इसमें इन्होंने क्या है इस सिद्धांत के बारे में मुख्यतः रूप से बताया था, धन बहिर्गमन या ये कहेंगे ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत, धन के निष्कासन का सिद्धांत। तो धन के निष्कासन का प्लस नैतिकता के निष्कासन का, ये दोनों सिद्धांत इस वीडियो में हम पढ़ेंगे।
देखो एक चीज़ और है, ये उदारवादी विचारधारा थी इनकी, लेकिन ये जो दो अधिवेशन थे ना, अठारह सौ छियान, अठारह सौ छियासी का और अठारह सौ तिरानवे का, लाहौर अधिवेशन और जो कलकत्ता अधिवेशन है, इसमें तो वो अंग्रेज़ों की नीतियों की प्रशंसा कर रहे थे कि भाई ये भारतीयों को स्वायत्तता देने और प्रशासनिक और राजनीतिक सहभागिता देने की मांग की थी कि अंग्रेज़ों का राज रहे अच्छा है। लेकिन ये 1906 यानी जो तीसरा अधिवेशन था इनके अध्यक्ष या कार्यकाल में, इनमें फिर क्या है, इन्होंने ब्रिटिश सरकार को अनैतिक सरकार कहते हुए उसकी जो शोषणकारी नीतियां हैं उनकी खूब आलोचनाएं करी थी। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, जो लास्ट का अधिवेशन है ना, कलकत्ता अधिवेशन, इसमें अंग्रेजों की नीतियों की खूब आलोचनाएं इन्होंने की थी। बाकी स्टार्टिंग में तो ये इसी में विश्वास रखते थे कि जो ब्रिटिश शासन है उसी में ही भारतीयों के जीवन स्तर में क्या हो सकता है, सुधार हो सकता है, क्योंकि भाई ये मानते थे कि ब्रिटिश शासन क्या है, तकनीकी विकास भी रखता है, प्रशासनिक अनुभव भी रखता है। तो चलो बात करते हैं धन बहिर्गमन का सिद्धांत। ये लेख था इंग्लैंड डेब्ट टू इंडिया। वैसे बुक आपको बता दी, poverty and and British rule in India में धन के निष्कासन का प्रतिपादन किया था, ये इलेवंथ क्लास की बुक में दे रखा है। तो तत्कालीन जो भारतीय गरीबी का मुख्य कारण इन्होंने बताया था वो क्या था, धन निष्कासन है। अब देखो धन निष्कासन की इन्होंने क्या सुंदर व्याख्या करी है कि जो अधिशेष होता है वह इंग्लैंड भेज दिया जाता है, इसे भारत में निवेश नहीं किया जाता, और आय का अतिरिक्त भाग जो अधिक उत्पादन के लिए लगाया जाता है वही नए रोजगार पैदा करता है। भारतीय धन का बड़ा भाग देश के बाहर भेज दिया जाता है। आप इसको ऐसे समझो, जैसे मान लो हमने कोई शॉप कर रखी है, आप कोई भी व्यवसाय कर रखा है, बिजनेस कर रखा है, उसमें जो हमें प्रॉफिट हो रहा है उसको हम वापस क्या करते हैं, उसी में इन्वेस्ट करते हैं ताकि हमें क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो इन्होंने ये कहा कि जो भी अतिरिक्त लाभ होगा ना उसको भारत में निवेश नहीं करके कहाँ भेज रहे हैं हम, इंग्लैंड भेज रहे हैं, जिससे क्या है, जो रोजगार पैदा होने चाहिए वो तो हो नहीं रहे हैं, बल्कि क्या है, पैसे कहाँ जा रहे हैं, देश के बाहर जा रहे हैं। यानी भारतीय धन का बड़ा भाग क्या है, बाहर भेज दिया जाता है। इन्होंने ये कहा कि देखो यहाँ इन्होंने बड़ी एक बात कही है कि मुगलों और अंग्रेज़ों की आर्थिक नीतियाँ, उनकी तुलना करी थी उन्होंने। उन्होंने कहा कि मुगल कसाई की तरह होते थे, जो क्या करते थे, जहाँ से चाहे वहाँ से मांस काट लेते थे, लेकिन अंग्रेज़ देखो किसके टेक्नोलॉजी के जानकार हैं, यांत्रिकी के जानकार हैं, जो चाकू की धार से केवल क्या है, हृदय निकाल के ले जाते हैं, यानी हार्ट ही कलेजा ही निकाल लिया, मतलब मेन चीज़ ही निकाल ली इन्होंने तो अंग्रेज़ों ने। यानी धन के निष्कासन का इतनी सुंदर व्याख्या करी इस लेख के माध्यम से। और इन्होंने बताया भी कि वास्तव में जो धन निष्कासन है वो किस किस कारण से हो रहा है, क्या क्या उसमें हो रहा है जिसकी वजह से धन ज़्यादा से ज़्यादा बाहर जा रहा है। तो इसमें मुख्यतः जो तीन इन्होंने दिए थे, एक तो गृह व्यय, एक विदेशी पूंजी निवेश पर दिए जाने वाला ब्याज, और जो तीसरा था वो था विदेशी बैंक या बीमा एवं नौवहन कंपनियाँ थी वो। देखो गृह व्यय यानी जो एक्सपेंडिचर हो रहे थे उसमें सारे खर्चे थे। सारे खर्चों की बात करें तो भारत सचिव था उससे लेकर उससे संबंधित जितने भी खर्चे होते थे वो सब इसमें शामिल थे। चाहे ईस्ट इंडिया कंपनी के भागीदारों का लाभांश हो, विदेशों में लिया गया सार्वजनिक ऋण हो, सैनिक और असैनिक व्यय हो, सब इसी के अंडर में थे, यानी गृह व्यय। और आप इलेवेंथ की बुक वैसे मेरे हिसाब से सब पढ़ते हो तो इलेवेंथ में जो आज़ादी के बाद का स्वर्णिम भारत है उसमें इसकी बड़ी सुंदर व्याख्या करी हुई है कि किस किस प्रकार से भारत से आर्थिक निकासी की गई थी। अगर बात करें 1835 में, तो 1835 में लगभग चौवन लाख पौंड वार्षिक ये निकासी हुई थी, और जो 1870 तक बढ़कर कितनी हो गई थी, दो सौ चौहत्तर लाख पौंड। तो आगे भी फिर बढ़ती रही। फिर विदेशी पूंजी जो निवेश हुआ उसके ऊपर देखो एक तो लाभ दिया गया उनको, लाभ के साथ साथ उनको क्या है ब्याज भी दिया गया। और तीसरी चीज़ जो विदेशी बैंक थी उन्होंने क्या है यहाँ वाले जो लोकल जो भी बिजनेसमैन थे या ये कहें कि बैंक वगैरह बीमा वगैरह कंपनियाँ थी उनको पनपने नहीं दिया, और यहाँ से पैसे कमाकर उसको निवेश कहाँ किया, इंग्लैंड में किया। तो देखो यहाँ इतनी प्रणाली जो दादा भाई नौरोजी ने बताया था धन निष्कासन, उसी के लिए देखो एक जॉन सुलिवन का खत वो आता है। इन्होंने ये कहा कि हमारी प्रणाली एक ऐसे स्पंज के रूप में, जो स्पंजी होता है ना, उसके रूप में कार्य करती है, जो गंगा किनारे से प्रत्येक अच्छी वस्तु तो ले लेती है और उसे टेम्स, टेम्स किससे, वहाँ की नदी है इंग्लैंड की, तो वहाँ पर क्या कर देती है, निचोड़ देती है। यहाँ से चीज़ें ली अच्छी चीज़ें और वहाँ क्या कर देगी, उनको निचोड़ देगी। तो देखो किस प्रकार से भारत का आर्थिक शोषण हो रहा था, किस प्रकार से गरीबी और ज़्यादा बढ़ रही थी, इसके बारे में जो दादा भाई नौरोजी का आर्थिक विचार, विचार है वो उस ज़माने में, और इसीलिए मतलब उस ज़माने में बहुत ही एक तरह से ये कहें कि बहुत अच्छा विश्लेषण किया था इन्होंने, और इसी कारण उनको आर्थिकी या ये कहें कि आर्थिक अध्ययन में महारत हासिल थी उन्हें। तो noroji ने जो धन निष्कासन को क्या है अनिष्टों का अनिष्ट कहा था कि जो सबसे बुरा है वो यही है, अनिष्टों का अनिष्ट है। और एक मैं बात और बता देता हूँ यहाँ कि इनको रास भारतीय राजनीति में राजनीतिक जागृति के प्रणेता भी इनको क्या है कहा जाता है।
और ये बात हमने कर ली थी, नौरोजी ने आर्थिक अध्ययन में तथ्यपरक पद्धति का क्या है, तथ्यपरक पद्धति पर बल दिया था। इन्होंने अपने तथ्यों के माध्यम से यह साबित किया कि ब्रिटिश सरकार अपनी आर्थिक नीतियों की मदद से भारत का शोषण कर रही है। तो ये ध्यान रखना, ये हमने बात पहले कर ली, तथ्य यानी फैक्ट के ऊपर ये ज़्यादा जोर देते थे कि इन्होंने ये कहा कि मैं दर्शन पर बल नहीं देता हूँ, किसके ऊपर बल देता हूँ, तथ्य के ऊपर बल देता हूँ। और इन्होंने आर्थिक नीति प्राकृतिक अधिकारों का हनन करती है, अर्थात आर्थिक नीति अप्राकृतिक है। तो जॉन लॉक का ये उससे रिलेटेड आप इसको कर सकते हो। जॉन लॉक ने भी तो जीवन स्वतंत्रता संपत्ति उसका प्राकृतिक अधिकार बताया था। उसी प्रकार से इन्होंने कहा कि ये तो प्राकृतिक अधिकार है, इसका अगर शोषण हो रहा है तो ये कौन सा हो गया, अप्राकृतिक हो गया। तो इन्होंने सुझाव भी दिया था अंग्रेज़ों को कि सैनिक खर्चे में कटौती करके भी आप क्या कर सकते हो, इसका समाधान कर सकते हो, प्रशासन में कटौती करके इसका समाधान कर सकते हो। लेकिन अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ उस समय सुनने वाले थोड़ी थे। तो ब्रिटेन का है वो भारत को एक ग्राहक के रूप में तैयार करना चाहिए, गुलाम के रूप में नहीं तैयार करना चाहिए। देखो लॉर्ड मैकाले जो थे ना उस समय, उन्होंने भी जो दादा भाई नौरोजी है उनकी जो आर्थिक समीक्षा, ये कहें कि जो आर्थिक सिद्धांत दिया था उसी से प्रभावित थे लॉर्ड मैकाले भी। और दादा भाई नौरोजी ने कहा कि किसी भी राष्ट्र पर लंबे समय तक शासन करने के लिए न्यायोचित आर्थिक नीतियाँ लागू करनी चाहिए, इसलिए ब्रिटेन को ऐसा मध्यम मार्ग निकालना चाहिए जिससे दोनों के संबंध भी बने रहे व भारतीय जनता का कल्याण भी हो। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने बताई थी आर्थिक सिद्धांत में। अब बात आती है नैतिक बहिर्गमन का सिद्धांत। देखो आर्थिक तो था ही था, साथ में नैतिकता भी धीरे धीरे नैतिकता का भी पतन हो रहा था, नैतिक बहिर्गमन। देखो इन्होंने कहा कि ब्रिटिश काल में भारतीयों को उच्च पदों पर नियुक्त नहीं किया जाता था, सभी को पता है। अगर सेना की बात करें तो सारे सिपाही थे, बाकी अफसर कौन थे, अंग्रेज अधिकारी। किसी प्रशासन की बात करें तो सारे जो छोटे काम है उनमें भारतीय थे, बाकी सारे अफसर थे वो कौन थे, अंग्रेज थे। तो सभी ब्रिटिश अधिकारी जो थे, उच्च अधिकारी, लंबे समय तक भारत में कार्य करते थे और बाद में कहाँ चले जाते थे, ब्रिटेन। अब देखो ब्रिटेन में चले गए, यहाँ से उनको पेंशन, पेंशन का भी भार बढ़ रहा था। भारतीय लोक सेवकों को किसी प्रकार का प्रशासनिक अनुभव नहीं दिया जाता था, यह नैतिक रूप से गलत था, इसी को नैतिक बहिर्गमन का सिद्धांत कहा जाता है। भाई देखो एक डॉक्टर है, डॉक्टर मान लो तीस साल प्रैक्टिस करता है, तीस साल प्रैक्टिस करके बाद में इंग्लैंड चला जाता है। टीचर है कोई, बीस तीस साल पढ़ाता है, बाद में इंग्लैंड चला जाता है। यानी किसी भी विभाग में मान लो, ये तो मैंने जनरल उदाहरण दिए हैं, आप किसी भी विभाग में मान लो वहाँ वो पूरा प्रशासनिक अनुभव रखेगा, उसके बाद उसको इस्तेमाल कहाँ करेगा, इंग्लैंड में करेगा। तो भारत वालों को तो कोई फ़ायदा हुआ ही नहीं ना इससे। तो ये जो दो सिद्धांत थे, एक तो नैतिक बहिर्गमन का, एक आर्थिक बहिर्गमन का सिद्धांत, ये मुख्यतः इनके सिद्धांत हैं। अब इनसे जुड़े हुए जो जनरल कंसेप्ट हैं, जनरल बातें हैं, उनके बारे में हम बातें करते हैं।
तो पहली बात तो ये जो कि ये पहले भारतीय थे जिन्होंने फिंसबरी जो निर्वाचन क्षेत्र है वहाँ से हाउस ऑफ कॉमन्स का सदस्य चुने जाने का सम्मान अठारह सौ बानवे में मिला था। तो आप देखो कितनी ऊंची हस्ती थे ये भाई, यहाँ नहीं किसी से चुनाव जीता जाता, लेकिन ये कहाँ मनोनीत हुए, सम्मानित, इनको अठारह सौ बानवे में इंग्लैंड में बने थे हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य। तो उस ज़माने की, उस ज़माने के आज की, आज की भी बात करें तो ये बहुत बड़ी बात है ये तो। फिर इनकी बुक्स की बात या जो लेख है उनकी बात करें तो एक तो बुक हमने पढ़ी ली इनकी जो मुख्य इम्पोर्टेंट बुक है poverty and British rule in India, एक है ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी है ना, जो धन के निष्कासन का सिद्धांत, ये जो हमने बात करी थी इंग्लैंड डेप्ट ट्रेड टू इंडिया उसमें लिखा था। The wants and means of India, एक है on the commerce of India. कुछ इन्होंने जो पत्रिकाएं हैं उनका भी पत्रिकाएं भी निकाली थी, जिसमें राष्ट्रीय गोफ्तार आता है, वॉइस ऑफ नेशंस आता है, इस प्रकार से कुछ पत्रिकाएं भी निकाली थी। अब बात करते हैं कि नौरोजी है वो टी एच ग्रीन है, उनके सिद्धांतों के क्या थे, पक्षधर थे। ये जरूर आप थोड़ा सा ध्यान में रखना कि टी एच ग्रीन थे, उनके सिद्धांतों का समर्थन करते हैं, क्योंकि देखो टी एच ग्रीन क्या कहता है, टी एच ग्रीन भी यही कहता है कि राज्य का जो आधार है वो जो शासित है उनकी इच्छा है, ना कि आप शक्ति के बल पर उनके ऊपर शासन करो, यानी पशु बल नहीं है बल्कि शासितों की इच्छा है। ये टी एच ग्रीन का ही कथन है। तो टी एच ग्रीन के सिद्धांतों के क्या है, समर्थक थे। तो जो पशुतुल्य व्यवहार कर रहे थे पशु के समान भारतीयों के साथ, उनका विरोध किया था दादा भाई नौरोजी ने, और ये कहा भी कि शासितों की सदिच्छा या इच्छा होनी चाहिए। अब बात करते हैं इनके राजनीतिक विचारों के बारे में। तो उदारवादी विचारक के रूप में स्वराज का समर्थन करते हैं, ये तो हमने बात कर ली थी जब अधिवेशन हुआ था। तथा इस बात पर बल देते हैं कि राजनीति व प्रशासन में भारतीयों की अधिकतम भागीदारी होनी चाहिए। तो इन्होंने जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ छह का, उसमें स्वराज का तो प्रयोग किया था कांग्रेस के मंच से, और इन्होंने ये कहा कि राजनीति और प्रशासन में तो जो नैतिक बहिर्गमन का सिद्धांत है उसके लिए ये कह रहे थे कि यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा भारतीयों की भागीदारी होनी चाहिए। तो इनको देखो भारत की आशा भी कहा है, ये किसने कहा है, प्रोफेसर अलेबोर। ये एल्फिंस्टन कॉलेज है ना, तो क्योंकि दादा भाई नौरोजी भी वहीं अध्ययन करवाते थे शुरू में, और ये वहीं के थे प्रोफेसर अलेबार, तो इन्होंने भारत की आशा कहा था इनको। और शिक्षा का प्रचार प्रसार करने के लिए इन्होंने ज्ञान प्रचारक मंडली की जो प्रकाशन मंडली है उसकी स्थापना करी थी। ये विशेषतः नारी शिक्षा के लिए था, ये ध्यान रखना थोड़ा सा, ये विशेषता किसके लिए था? नारी शिक्षा के लिए थे। और ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह सौ छियासठ की स्थापना कहाँ की थी? लंदन में की। ये तो सब इंपॉर्टेंट है, वन लाइनर क्वेश्चन है। राष्ट्रीय आय की गणना की थी इन्होंने। राजनीतिक जागृति के क्या थे? प्रणेता थे। अब देखो दो इनके कथन आते हैं कि भारत में जो ब्रिटिश राज है वो राज ज़्यादा और ब्रिटिश कम है। और सबसे इम्पोर्टेंट कथन कि कांग्रेस एक ऐसी राजनीतिक संस्था है जो भारत के शासकों और भारत की जनता की इच्छाओं की क्या करती है? पूर्ति करती है। तो ये गोपाल सॉरी दादा भाई नौरोजी के बारे में सारे उनके जो मुख्य मुख्य बातें थी वो मैंने कलेक्ट करने की कोशिश की है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल के ऊपर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी मेरे टेलीग्राम चैनल पर। Thank you.